सो हेलो दोस्तों एंड कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है Vaibhav and welcome to my channel the rail junction 9.4 and अभी रिसेंटली मैंने कुछ दिनों पहले आपको एक न्यूज़ बताई थी कि अयोध्या कैंट से बाराबंकी वाला जो सेक्शन है, उधर अब इलेक्ट्रिफिकेशन पूरा हो चुका है। और मैं वैसे एन डब्ल्यू आर के बाहर की न्यूज़ देता नहीं हूँ, लेकिन मैंने उस वीडियो में मैं आपको रीज़न बताया था कि यहाँ पे आने वाली कुछ ट्रेनें हैं एंड स्पेशली मरुधर एक्सप्रेस जो कि मेरी फेवरेट ट्रेन है, उस रूट पे चला करती है। तो अभी उस रूट का इलेक्ट्रिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद चार ट्रेनों को तो अभी ई को मिल चुका है, जो कि है गोरखपुर, यशवंतपुर, मऊ, आनंद विहार, लखनऊ, अयोध्या कैंट और प्रयागराज अयोध्या कैंट जो अनारक्षित ट्रेनें चलती है, उनका चारों का अभी तक ई लोको से चालू कर दिया गया है। लेकिन उसके अलावा ये कुछ ट्रेनों की लिस्ट आई है जो कि मैं आपको बता देता हूँ। तेईस जोड़ी ट्रेनें हैं, लेकिन इनमें अभी हमारी मरुधर एक्सप्रेस, गरीब नवाज़ एक्सप्रेस या उदयपुर कविगुरु एक्सप्रेस एन डब्ल्यू आर में आने वाली गाड़ियों का नाम नहीं आया है, तो इनका भी नाम जल्दी आ सकता है इसी महीने, अगले महीने में।
तो जितनी भी ट्रेनें हैं इनका ट्रैक्शन चेंज नहीं हुआ करेगा दीनदयाल उपाध्याय पे या फिर लखनऊ पे, इनका सीधा इलेक्ट्रिक इंजन आगे तक एक्सटेंड कर दिया जाएगा।
और अभी चलते हैं हमारी सबसे पहली ट्रेन की तरफ। तो सबसे पहली ट्रेन है तेरह डबल ज़ीरो नौ और तेरह डबल ज़ीरो दस, जो कि हावड़ा योगनगरी ऋषिकेश, जो कि बाईस अप्रैल से पूरा एंड टू एंड इलेक्ट्रिक पे चलेगी। और मैं अभी सारी ट्रेनों का नाम ले रहा हूँ, ये पूरा एंड टू एंड इलेक्ट्रिक पे चला करेंगी।
अगली है तेरह एक सौ इक्यावन बावन कोलकाता जम्मू तवी, जो तेईस तारीख से पूरा इलेक्ट्रिक पर चलेगी। उसके बाद है तेरह दो सौ अड़तीस और तेरह दो सौ सैंतीस कोटा पटना एक्सप्रेस, जो कि बाईस तारीख से पूरा एंड टू एंड इलेक्ट्रिक से चलेगी। अगली ट्रेन है तेरह चार सौ तिरासी और चौरासी मालदा टाउन दिल्ली, जो कि पच्चीस तारीख और छब्बीस तारीख से पूरा इलोको से चलेगी। अगली ट्रेन है चौदह जीरो अट्ठारह और चौदह जीरो सत्रह दिल्ली रक्सौल, ये सत्ताईस से इलेक्ट्रिक से चलेगी। उसके बाद है चौदह दो सौ छः और चौदह दो सौ पाँच दिल्ली अयोध्या कैंट एक्सप्रेस, ये चौबीस से इलेक्ट्रिक हो जाएगी। उसके बाद है चौदह दो सौ पैंतीस और छत्तीस, जो कि है बरेली वाराणसी एक्सप्रेस, ये पच्चीस से इलेक्ट्रिक हो जाएगी। उसके बाद है चौदह छः सौ पचास और चौदह छः सौ उनचास अमृतसर जयनगर, जो कि तेईस तारीख से इलेक्ट्रिक हो जाएगी। उसके बाद अगली गाड़ी है पंद्रह जीरो चौवन और पंद्रह जीरो तिरपन लखनऊ जंक्शन छपरा जंक्शन, जो कि चौबीस तारीख को इलेक्ट्रिक हो जाएगी।
अगली गाड़ी है पंद्रह जीरो तिरासी और पंद्रह जीरो चौरासी छपरा जंक्शन फर्रुखाबाद एक्सप्रेस, जो कि पच्चीस तारीख से इलेक्ट्रिक हो जाएगी।
अगली गाड़ी है पंद्रह एक सौ पंद्रह और पंद्रह एक सौ सोलह छपरा दिल्ली, जो कि तेईस अप्रैल से इलेक्ट्रिक हो जाएगी। अगली गाड़ी है अट्ठारह एक सौ तीन अट्ठारह एक सौ चार टाटा अमृतसर एक्सप्रेस, छब्बीस तारीख से इलेक्ट्रिक हो जाएगी। अगली गाड़ी है उन्नीस जीरो तिरपन और उन्नीस जीरो चौवन सूरत मुजफ्फरपुर एक्सप्रेस, जो कि तेईस अप्रैल से इलेक्ट्रिक हो जाएगी। अगली गाड़ी है उन्नीस एक सौ पैंसठ एक सौ छियासठ अहमदाबाद दरभंगा जंक्शन, जो कि तेईस तारीख से इलेक्ट्रीफाइड हो जाएगी। अगली गाड़ी है उन्नीस एक सौ सड़सठ और उन्नीस एक सौ अड़सठ अहमदाबाद वाराणसी एक्सप्रेस, चौबीस तारीख से इलेक्ट्रीफाइड हो जाएगी। अगली गाड़ी है उन्नीस तीन सौ इक्कीस और उन्नीस तीन सौ बाईस पटना इंदौर, जो कि 24 अप्रैल से इलेक्ट्रीफाइड हो जाएगी। अगली गाड़ी है बाईस एक सौ तिरासी और बाईस एक सौ चौरासी लोकमान्य तिलक टर्मिनस से अयोध्या कैंट तक चलने वाली, जो कि 24 तारीख से इलेक्ट्रीफाइड हो जाएगी, 24 अप्रैल से। उसके बाद है बाईस एक सौ तीन और बाईस एक सौ चार लोकमान्य तिलक अयोध्या कैंट, जो कि 26 अप्रैल से इलेक्ट्रिक हो जाएगी। उसके बाद है बाईस छः सौ तेरह और बाईस छः सौ चौदह प्रयागराज अयोध्या कैंट, जो कि 26 अप्रैल से इलेक्ट्रिक हो जाएगी। उसके बाद है लास्ट बची हुई चार ट्रेन, जो कि है जीरो चार छः सौ बावन और जीरो चार छः सौ इक्यावन अमृतसर जयानगर क्लोन स्पेशल, जो कि 22 अप्रैल से इलेक्ट्रिक हो जाएगी। उसके बाद है चौदह तीन सौ सात और चौदह तीन सौ आठ प्रयागराज संगम बरेली, जो कि 25 तारीख से इलेक्ट्रिक हो जाएगी। उसके बाद है बारह चार सात जीरो और चार छः नौ जम्मू तवी कानपुर स्पेशल, जो कि 22 तारीख से इलेक्ट्रिक हो जाएगी। उसके बाद है हमारी आखिरी ट्रेन, जो कि है जीरो नौ चार सौ पैंसठ और जीरो नौ चार सौ छियासठ अहमदाबाद दरभंगा क्लोन स्पेशल, जो कि तेईस अप्रैल से इलेक्ट्रीफाइड हो जाएगी। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो बताना ज़रूर। अभी खैर इन तेईस जोड़ी ट्रेनों की ही न्यूज़ आई है, लेकिन बाद में देखते हैं किन किन ट्रेनों को ई लोको मिल पाता है। और आजकल रेलवे ट्रेनों में बिना किसी नोटिस के या बिना किसी इन्फॉर्मेशन के सीधा ई लोको दे रही है, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो अब देखते हैं किस किस ट्रेन को जल्दी ई लोको मिल जाता है और हमारे यहाँ एन डब्ल्यू आर में आने वाली जो ट्रेन है उनको ई लोको कब तक मिल पाता है। और अगर किसी को इस बात का आइडिया हो कि मरुधर एक्सप्रेस या फिर गरीब नवाज़ एक्सप्रेस को कब तक ई लोको मिलेगा, तो वो भी मेरे को बता देना।
और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ही लो, वीडियो लाइक नहीं किया है तो कर दो। एंड इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।